नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग। देखिए, आज मैं बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक पे बात करने वाला हूं और ये रिलेटेड है आपकी फिजिक्स की वीडियो से, राइट। बिकॉज आपको पता है कि फिजिक्स भी आती है, मैथमेटिक्स भी आती है, केमिस्ट्री भी आती है IIT JAM में। आ, मैंने डिटेल में डिस्कशन किया हुआ था अबाउट द syllabus और मैंने बोला भी था कि रैंक डिसाइडिंग फैक्टर कहीं ना कहीं ये होती है, तो इसको हम लोग इग्नोर नहीं कर सकते हैं। As a chapter, as a as a syllabus, as a subject हम लोग इसको इग्नोर नहीं कर सकते हैं। दोस्तों एक बात याद रखिएगा, आप लोग आप लोग गलत पर्सपेक्टिव से पढ़ रहे होते हैं। आप लोग क्या करते हैं ना कि जैसे ट्वेल्थ लेवल तक का दे दिया है, माफ़ कीजिएगा मैं थोड़ा सा आप लोगों का टाइम लूँगा, बट इसको इग्नोर मत करिएगा, स्किप मत करिएगा। मैं बहुत इंपॉर्टेंट बात बताने जा रहा हूँ आपको। आप करते क्या है कि आप चलो यार क्लास ट्वेल्थ के किसी एक टीचर से रेंडमली हम लोग पढ़ लेंगे, गलत कर रहे हो आप। आप क्लास ट्वेल्थ के किसी भी एक रैंडम टीचर से जब उठा करके ये सारी चीज़ें पढ़ोगे, पहले तो आपका टाइम जाएगा। आपको वही चीज़ें पढ़नी है जो रेलेवेंट है आपके कोर्स से, राइट। आप सब नहीं पढ़ सकते हो। और वो लोग क्या करते हैं कि वो लोग सब पढ़ा रहे होते हैं, वो लोग गलत नहीं है, वो लोग अपनी जगह सही है, लेकिन आप सब पढ़ने लगते हो, राइट। तो आ, इससे आपका नुकसान हो सकता है, इसलिए वही पढ़िए जितने की ज़रूरत है। तो दोस्तों dualnature of radiationandmatter, मैंने सबसे पहले इसको टारगेट किया हुआ है, आ, क्योंकि देखिए दोस्तों और भी टॉपिक्स हैं और आपको समझना पड़ेगा कि थ्योरी ज़्यादा आती है या न्यूमेरिकल ज़्यादा आता है। दोस्तों फिर से आपको क्लास ट्वेल्थ में मैं लेकर चल रहा हूँ एक तरीके से। Let's go to the right, let's go to the smooth right, time lapse पीछे चलते हैं, ठीक है। और अभी नहीं, कम से कम आप लोग तीन चार साल पीछे जा रहे हैं, राइट। तो हम लोग आ, करते क्या है कि न्यूमेरिकल क्या पढ़ना है और दोस्तों थ्योरी क्या पढ़नी है। तो देखिए IIT JAM का जब मैं पेपर चेक कर रहा था तो मैंने देखा एक चीज़ कि न्यूमेरिकल पोर्शन जो आता है ना दोस्तों वो थर्टी परसेंट रेशियो बनाता है और सेवेंटी परसेंट जो है दोस्तों थ्योरी फॉर्मेट में आ जाता है पेपर, राइट। तो थ्योरी फॉर्मेट में मतलब दोस्तों ऑप्शन बना करके देगा, जैसे रेडिएशन हैज़ द प्रॉपर्टी, फिर लिख देगा लाइन में, ठीक है। फिर डेंसिटी पे कुछ सवाल आ जाता है और न्यूमेरिकल्स भी आते हैं दोस्तों, जैसे कोलिजन पे सवाल आ जाएगा अच्छा खासा, ठीक है। कोलिजन अभी हम लोग पढ़ेंगे मैकेनिक्स में, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, सब वीडियोस आते जाएगा। आप बड़ी बड़ी गलतियां कर रहे हैं, जैसे कि आप सब्सक्राइब नहीं कर रहे हैं चैनल को, राइट, वीडियो को लाइक नहीं कर रहे हैं, ठीक है, शेयर नहीं कर रहे हैं, तो शेयर करिए, इससे मेरा कॉन्फिडेंस भी बढ़ रहा है और मुझे बनाने में मज़ा भी आता है, वीडियोज़ अच्छा लगता है बच्चों को पढ़ाने में, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो let's discuss about the radiation and matter. Radiation and matter are the two different things, right. तो um, ये दो बिल्कुल अलग चीज़ हैं और इसको एकदम ब्रॉड स्केल पे देखा जाए तो रेडिएशन एक अलग प्रॉपर्टी रखती है, मैटर अपना एक अलग प्रॉपर्टी रखती है, लेकिन कहीं ना कहीं जा कर के आपको ये पता चलेगा कि रेडिएशन और मैटर एक जगह कहीं ना कहीं कोलैप्स होते हैं, राइट। एक जगह सेम जैसी प्रॉपर्टी रखने लगते हैं। जैसे मैं अगले वीडियो में, अभी मैं तो नहीं, लेकिन नेक्स्ट वीडियो में आपको समझाऊंगा लैम्डा बराबर H upon M V, right. इसमें मैं समझाऊंगा कैसे आपका एक मैटर और रेडिएशन दोनों एक दूसरे से रिलेटेड हो जाते हैं, ठीक है। और आ, ये दोस्तों अल्फा नहीं है, ये लैम्डा है, this one is lambda, alpha की तरह लग रहा है, ठीक है, this one is your lambda.
It is related with, देखिए लैम्डा क्या है आपका, lambda is your wavelength, right, और यहाँ पे मास है। सोच लीजिए वेवलेंथ और मास का हम लोग रिलेशन दे रहे हैं। बहुत छोटा सा इक्वेशन हुआ करता था दोस्तों, लेकिन मैं इसको पढ़ाऊंगा आपको अच्छे से, ठीक है। और रेडिएशन और मैटर के बीच में डिफरेंस होती है और कहीं ना कहीं जा कर के ये फिर सेम प्रॉपर्टीज़ रखने लगते हैं, ठीक है। सबसे पहले तो जानिए कि रेडिएशन का मतलब क्या होता है, रेडिएशन में क्या-क्या प्रॉपर्टीज़ आ जाएंगी, राइट। तो लाइट जो होती है ना, एक तरीके से जो सनलाइट आपके पास आ रही है वो क्या एक तरीके की रेडिएशन ही तो है, फॉर्म ऑफ वेव है, एक तरीके से क्या है, फॉर्म ऑफ वेव है लाइट, राइट, जिसके पास कोई स्पेसिफिक शेप नहीं होता है, राइट। कोई एग्जैक्ट डेफिनेशन आप दे नहीं सकते हो रेडिएशन की। बेसिकली आप रेडिएशन की क्या डेफिनेशन दोगे यार, रेडिएशन की डेफिनेशन नहीं दोगे आप, बेसिकली रेडिएशन की प्रॉपर्टीज बता सकते हो, ठीक है। रेडिएशन की प्रॉपर्टीज, मैटर क्या शेप है जिसके पास, जिसके पास मास है, तो ये क्या डेफिनेशन थोड़ा ना बता रहे हो आप, तो प्रॉपर्टी बता रहे हो ना, तो एग्जैक्ट डेफिनेशन नहीं है। तो बेसिकली हम लोग इसको डिफरेंस किस क्राइटेरिया पे कर रहे हैं, on the basis of its properties, ठीक है। तो लाइट क्या है, एक तरीके से फॉर्म ऑफ वेव है, आपको याद होगा इस तरीके से। वैसे मैं लाइट पढ़ाऊंगा, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स होती है, इलेक्ट्रिक और मैग्नेटिक फील्ड परपेंडिकुलरली क्या ऑसिलेट कर रही है एक दूसरे के ऊपर, राइट। फिर इक्वेशंस हम लोग पढ़ रहे होंगे। तो दोस्तों ये होती है लाइट, जिसके पास कोई स्पेसिफिक क्या, नो शेप, जिसके पास कोई स्पेसिफिक शेप नहीं होता है और नो मास, राइट। और मैटर में वही चीज़ उल्टी हो जाती है, ठीक है। इसके पास क्या होता है, इसके पास शेप होता है और इसके पास क्या होता है, मास होता है। और दोस्तों इसको हम लोग क्या टच नहीं कर सकते हैं, राइट, इसको हम लोग टच नहीं कर सकते हैं। और इसको हम लोग क्या कर सकते हैं, फील कर सकते हैं, राइट, टच कर सकते हैं। इसके पास क्या होता है, डायमेंशंस हो सकते हैं, राइट, डायमेंशंस होते हैं। तो ये इसकी दो प्रॉपर्टीज हम लोगों ने पढ़ी। एक ये क्या है, ये आ, जो रेडिएशन है ये स्प्रेड करता है in form of waves, it spreads, it spreads in form of waves. ये मैं क्यों बता रहा हूं दोस्तों, क्या करता है ना, IIT JAM basic से सवाल उठा देता है और हम लोग पढ़, जैसे मैं लिपिड्स पे क्वेश्चन लगवा रहा था तो आपको याद होगा वो क्वेश्चंस कितने ईजी हो जा रहे थे जब मैं आपके पास डेटा और फैक्ट्स रख दे रहा था। तो पहले आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो देख लीजिएगा, उसका मैं पार्ट टू भी लेके आ रहा हूँ लिपिड्स का, बहुत जल्दी लेकर के आ रहा हूँ। तो दोस्तों अगर आपके पास डेटा हो, फैक्ट्स हो, तो आपको जो मेमोराइजिंग वाली चीज़ होती है ना वो जल्दी से दिमाग में बैठती है, राइट। तो वो आप तुरंत, मतलब जैसे ही क्वेश्चन आया आप तुरंत ऑप्शन सर्च करने लगोगे कहाँ पे दिया हुआ है और तुरंत उसको टिक मारोगे, राइट। लेकिन कॉन्सेप्ट वाली चीज़ों में ये चीज़ें नहीं होती। कॉन्सेप्ट बनाओ, फिर फिगर बनाओ, फिर उसके बाद उसको पूरी तरीके से मतलब रिलेट करो, तब ऑप्शन को करेक्ट मारते हो, राइट। ये चीज़ आपको फैक्ट्स वाली चीज़ों में नहीं मिलता है, राइट। तो आप क्या करेंगे, इसके पास जैसे हम लोगों ने पढ़ा तो इसमें से एक प्रॉपर्टी से एक क्वेश्चन उठा करके पूछ देगा, लेकिन आप कंफ्यूज हो जाओगे, बता नहीं पाओगे फिर, राइट, अगर पढ़े नहीं होगे तब, ऐसी बात नहीं है, ठीक है। ये क्या होती है, it shoots in straight line, right. ये शूट करती है क्या, इन स्ट्रेट लाइन, जैसे बुलेट होता है ना दोस्तों, वैसे, ठीक है। अब इतना प्रॉपर्टी आप लोगों ने अगर लिख लिया हो तो मैं इसको मिटा देता हूँ। अब देखिए रेडिएशन में आ, इसके पास कोई मास नहीं होता है, वैसे मैं बता चुका हूँ, लेकिन फिर भी नो मास, इसके पास तो मास होगा भाई, ठीक है। ड्यूअल नेचर में हम लोग ये पढ़ेंगे कि कैसे रेडिएशन और मैटर एक दूसरे को मतलब कोरिलेट करने लगते हैं फिर, ठीक है। मैटर वे, वेव्स की प्रॉपर्टी शो करता है और वेव्स किसकी प्रॉपर्टी शो करते हैं, मैटर की प्रॉपर्टी शो करते हैं, राइट। दोनों ड्यूअल नेचर कंटेन करने लगते हैं अपने पास, ठीक है। ये सब हम लोग इक्वेशन से पढ़ेंगे, फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट पढ़ेंगे, सब उसमें पढ़ेंगे, ठीक है। इसके पास क्या है, मास, मोमेंटम, ठीक है, मोमेंटम। मोमेंटम बोले तो P बराबर मास इंटू वेलोसिटी, आप पढ़ते थे ना, याद करिए, नहीं पढ़ते थे तो अभी तो हम लोगों को पढ़ना है ही, राइट। और इट कैन बी एक्सपीरियंस्ड, मैंने बोला है ना, इट कैन बी एक्सपीरियंस्ड, माफ़ कीजिएगा, ये एक्सपीरियंस नहीं हो सकती है रेडिएशन, और इट कैन बी एक्सपीरियंस्ड, ये क्या हो सकती है, ये एक्सपीरियंस्ड। मुझे लगा दोस्तों मैंने मैटर इधर लिख दिया है, राइट, तो ये होगा, ठीक है। इसके पास क्या है, एनर्जी होती है। एक चीज़ यहाँ पे मैं डिफरेंस में नहीं रखूंगा, इस सिमिलरिटी में आ जाएगा दोस्तों कि इसके पास एनर्जी होती है और इसके भी पास एनर्जी होती है, लेकिन दोनों के एनर्जी का डिफरेंस होता है। इस एनर्जी को हम लोग बोलते हैं दोस्तों रेडिएशन एनर्जी, क्योंकि रेडिएशन वाली है इसलिए हम लोग इसको क्या बोलेंगे, रेडिएशन एनर्जी। और इसको हम लोग क्या बोलते हैं, मास की एनर्जी है, इसलिए इसको हम लोग क्या बोलते हैं, मैकेनिकल एनर्जी, राइट। क्या बोलते हैं, मैकेनिकल एनर्जी। और आ, जो मेन रिप्रेजेंटेटिव होता है इसका दोस्तों वो क्या होता है, लाइट। जैसे आप रेडिएशन का रिप्रेजेंटेटिव क्या दोगे, जैसे मैं बोलता हूं आपको कि भाई बताओ कि जो आपकी बॉडी है, ह्यूमन बॉडी, उसमें जो स्ट्रक्चरल और फंक्शनल यूनिट होती है उसका रिप्रेजेंटेटिव क्या है, तो आप सेल बोलते हो ना। जैसे लीवर का हिपैटोसाइट्स बोलते हैं हम लोग, रिलेट करा रहा हूं मैं। वैसे रेडिएशन को आप कैसे समझोगे, एक रिप्रेजेंटेटिव होना चाहिए ना यार कि यार रेडिएशन कैसे पहचाने कि कोई चीज़ रेडिएशन है कि नहीं। तो रेडिएशन का सबसे बेस्ट और परफेक्ट रिप्रेजेंटेशन है दोस्तों लाइट। तो light is what, light is the main, is the main representative, right. तो ये है आपका मेन रिप्रेजेंटेटिव। और मैकेनिकल एनर्जी में क्या होता है दोस्तों, मैकेनिकल एनर्जी है इसके पास, तो इसका कौन सा मेन मैटर का कौन सा मेन आपका रिप्रेजेंटेटिव होना चाहिए, तो दैट इज योर इलेक्ट्रॉन, ठीक है। बाद में यही आपको बताऊंगा मैं आपको कैसे इलेक्ट्रॉन अपने एक जगह, इलेक्ट्रॉन तो मास रखता है ना अपने पास, कैसे एक जगह वाइब्रेट करता है, ऐसे ऐसे जब ये वाइब्रेट करने लगता है तो कैसे ये वेव रिलीज करता है। तो दोस्तों ड्यूअल प्रॉपर्टी रखा ना, यही होती है इलेक्ट्रॉन के अंदर की प्रॉपर्टी। मास कितना होता है दोस्तों, कमेंट करिएगा कि मास कितना होता है इलेक्ट्रॉन का, अगर आपको याद नहीं है तो कोई बात नहीं, ठीक है। तो ये इलेक्ट्रॉन जो होता है ये क्या है, एक तरीके से रिप्रेजेंटेटिव है मैटर का।
तो दोस्तों ये था थोड़ा सा रेडिएशन और मैटर के बीच का डिफरेंस जो मैं आपको समझाना चाह रहा था। लेकिन देखिए दोस्तों बात को समझिएगा, मैटर और रेडिएशन की मैं बीच की डिफरेंस लेकर के क्यों आया हूँ आपके सामने, आ, क्या ज़रूरत पड़ गई आखिर इसकी। देखिए अभी आगे चल के ना हम लोग इसी, यही नींव है आपका, यही बेस है, अगर यही आप गड़बड़ कर दोगे तो फिर आगे समझ नहीं पाओगे क्या है। Dual nature of radiation matter देखने में बहुत आसान लगता है, अरे कुछ है ही क्या, रेडिएशन और मैटर से खेलना तो है। लेकिन जैसे ही आप इसको पढ़ रहे होते हो ना तो आप लाइट से कनेक्ट करा रहे होते हो, बेसिकली आप लाइट से सब धीरे धीरे निकाल रहे होते हो, लेकिन लाइट से ही आप सब कनेक्ट करा रहे होगे तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स आपका कवर हो गया, dual nature of radiation matter cover हो गया। लाइट के दो इंपॉर्टेंट फेजेस दोस्तों, जो वेव और मैटर फॉर्म में होती है, लाइट को हम लोग दो में पढ़ते हैं ना, एक रे ऑप्टिक्स पढ़ते हैं, एक वेव ऑप्टिक्स पढ़ते हैं, राइट, और दोनों पढ़ना है आपको, छोड़ नहीं सकते हैं आप, ठीक है। तो ये प्रॉपर्टीज़ जो है दोस्तों हम लोग इसमें समझ पाएंगे, फिर फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट वगैरह को समझते हैं हम लोग, ठीक है। तो बात को समझने की कोशिश करिएगा, रेडिएशन और मैटर के बीच में डिफरेंस होता है, लेकिन ये दोनों अपने पास प्रॉपर्टी रख सकती है। मैंने आपको बताया है, इलेक्ट्रॉन है, अपने पास मास रखा है, जब वो अपने प्लेस पे वाइब्रेट कर रहा होता है, अभी मैं आपको समझाऊंगा वाइब्रेशन वगैरह जब हम लोग एन एम आर स्पेक्ट्रोस्कोपी को समझ रहे होंगे। तो दोस्तों अकॉर्डिंग टू प्रॉमिस मैंने अक्टूबर में बोला था कि वीडियो आएगी फिजिक्स पे, केमिस्ट्री पे और मैथमेटिक्स पे भी, और बायोलॉजी के तो चली रही है, उसमें आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। तो दोस्तों अब आप लोग थोड़ा सा आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को आप लोग लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, और वीडियो के एंड तक बने रहने के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।